भारतीय जनता पार्टी पहले ही चुनाव होगा या नहीं होगा, वो सीट वैकेंट हुआ है, संवैधानिक प्रक्रिया क्या कहता है, इलेक्शन कमिश्नर क्या कहेंगे, तो आप पहले ही बोल देते वहाँ पर चुनाव नहीं होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, वैसे होना चाहिए, तो उसका तो काउंटर कोई करेगा ही। जनता ने हमें पाँच साल के लिए गठबंधन को दिया है आशीर्वाद, इसीलिए हम एकजुट होकर चाहे किसी भी परिस्थिति आए, चाहे हमारे विपरीत परिस्थिति आए, फिर भी हम एकजुट होकर आगे काम करेंगे। भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर कुछ होने वाला है या नहीं होने वाला है, पहले ही उन उन लोगों ने ऐलान करते हैं। आज सीट वैकेंट हो गया, बोल दिया कि कल्पना सोरेन खड़ा हो रही है, कहाँ टाई टाई फीस हो गया। हम सरकार में हैं, हमें पाँच साल के लिए मैंडेट दिया है, हमारी यही कोशिश रहे कि जनता की जो आशीर्वाद हमें मिला है तब तक हम काम करते रहे, जब तक हम पाँच साल पूरा नहीं कर लेते।
सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों जनता को गुमराह कर रही है। शायद अब ऐसे ही राजनीति हो रहा है। तभी तो एक सीट खाली होने के बाद या खाली कराए जाने के बाद चुनाव आयोग तक को हर कोई निर्देश और आदेश और रिक्वेस्ट करने की कोशिश कर रहा है। bjp कह रही है चुनाव नहीं कराएँ, jmm वहां पहुंच जाती है कि चुनाव कराएं। कौन कैंडिडेट है पता ही नहीं चल रहा है। ऐसा लग रहा है कि इस बार पहली बार होगा कि डेट से पहले, आने से पहले लोग एक दूसरे का सिर फुटव्वल कर लेंगे इस बात को लेकर कि चुनाव हो कि नहीं हो। जो चुने गए हैं वो हमारे साथ हैं, सीनियर नेता हैं आलमगीर साहब। सर, ये तो आप लोग गजब मतलब मूर्ख बना रहे हैं जनता को।
देखिए, जहाँ तक भारतीय जनता पार्टी बार बार कह रही कि गंडे चुन गंडे जो सीट वैकेंट उस पर चुनाव नहीं कराए, हम ये कहना चाहेंगे चुनाव कराना नहीं कराना, नियम क्या कहती है नहीं कहते हैं, वो सारी चीज़ जो है इलेक्शन कमिश्नर के पास है।
तो आपको विश्वास कहाँ है इलेक्शन कमीशन के पास? वो आप तो चले गए वहाँ, कराइए चुनाव।
तो नहीं नहीं, भारतीय जनता पार्टी ने इस बात को उठाया कि चुनाव नहीं कराना चाहिए, ऐसा नहीं कराना चाहिए, वही बात उठा रहे हैं।
हाँ,
तो वो जो संविधान का नियम है, कॉन्स्टिट्यूशन पावर जो है, वो रट रट कर खुद बोल रहे हैं। जैसे अभी कुछ मीडिया बता रहे हैं कि ये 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 तो जेल जाना है, लगता है कि वही लोग सीबीआई है, वही लोग ईडी है जो पत्रकार कर जो चैनल चला रहा है। ठीक उसी तरह भारतीय जनता पार्टी पहले ही चुनाव होगा या नहीं होगा, वो सीट वैकेंट हुआ है, संवैधानिक प्रक्रिया क्या कहता है, इलेक्शन कमिश्नर क्या कहेंगे, तो आप पहले ही बोल देते वहाँ पर चुनाव नहीं होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, वैसे होना चाहिए, तो उसका तो काउंटर कोई करेगा ही। जब कोई किसी का तमाचा लाएगा तो वो इधर आगे और पीछे करेगा ही अपना जो चेहरा, तो वही उसी तरह है। तो इसीलिए ये नहीं सरकार का नहीं, भारतीय जनता पार्टी, भारतीय नहीं नहीं भारतीय जनता पार्टी भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर कुछ होने वाला है या नहीं होने वाला है, पहले ही उन उन लोगों ने ऐलान करते हैं।
सरकार को तो समझदार माना जाता है सर। कोई अगर भरे दोपहरिया में गर्मी में कहे कि शीतलहर चल रहा है तो कहने देते हैं।
आज सीट वैकेंट हो गया, बोल दिया कि कल्पना सोरेन खड़ा हो रही है, कहाँ टाई टाई फीस हो गया।
तो ये सारी चीज़ को आपको ना दे, हम सरकार में हैं, हमें पाँच साल के लिए मैंडेट दिया है। हमारी यही कोशिश रहे कि जनता की जो आशीर्वाद हमें मिला है तब तक हम काम करते रहे, जब तक हम पाँच साल पूरा नहीं कर लेते हैं। बाकी रहा है संवैधानिक प्रक्रिया जो है उसके तहत भी हम काम करना चाहते हैं। अब भारतीय जनता पार्टी बार बार यहाँ का ही खाली हुआ तो इसका चुनाव होना चाहिए, इसका चुनाव नहीं होना चाहिए, कोई लेटर ले जाकर गवर्नर को दे रहे हैं तो, तो बढ़ चढ़ कर पहले वही लोग जा रहे हैं, हम तो सरकार चला रहे हैं। और इतना भी ये है कि अभी परिस्थिति है,
पर सवाल को जन्म तो आप ही ने दिया ना सर, आपने इस्तीफा स्वीकार किया, इस्तीफा करवा लिया, तो वहीं से सवाल क्रिएट हुआ कि इस्तीफा क्यों?
ठीक है, इस हम हमने इस्तीफा दिलाए, उसका जवाब अलग है, उसका सुनिए, आप सुनिए, उसका जवाब अलग है।
हम्म। हाँ, तो ये तो बताना चाहिए था। हम्म।
हम अपना जो है, जिस तरह देश में और जिस तरह कुछ मीडिया ने चला रहा है, इसको जाना तय है, इसको जाना तय है, इसको जाना नहीं नहीं, लिफाफा मुद्दा में नहीं, आज चैनल खोलिए ना, टीवी वगैरह खोलिए, उसमें लिखा लिखा है बिहार से हो जाएंगे, दिल्ली से हो जाएंगे, झारखंड से हो जाएंगे।
लिफाफा वाले मुद्दे। तो
तो पहले तो आप ही लोग ऐलान करते हैं, तो हमको तो इसके लिए ऑल्टरनेटिव व्यवस्था करना होगा कि हम जनता की सम्मान करते हैं। जनता ने पाँच साल के लिए हमें चुना है और ये हमको बीच में ही हमको काटने के काम कर रहा है, इसलिए हम लोग वैकल्पिक व्यवस्था व्यवस्था के तहत हमने वो करके रखा है।
गजब मजबूत सरकार है सर, मीडिया को देख के सरकार चल रही है।
नहीं, गजब की सरकार नहीं, मीडिया को भी, मीडिया कौन है? सीबीआई जो बोल रहे हैं।
तो मीडिया अगर मान लीजिए कि आपके खिलाफ है, हम ये आपका सब मान लीजिए कि मीडिया खिलाफ है, आप कह रहे हैं कि अ, अ, न्यूज़ चला रहे हैं, तो सरकार मीडिया को देख के गवर्न होगी कि सरकार नियम और कानून संविधान के तहत बात करेगी?
नहीं नहीं, आज आज आप देखिए, देखिए तो मीडिया नहीं नहीं, मीडिया क्यों चला रहा है? नहीं नहीं, अरे जो जो मीडिया चला रहा है, कल जो देते हैं पहले ही अनाउंस होता है, आज यहाँ ऐसा होने वाला, कल वहाँ वैसा होने वाला। अब समझ नहीं पा रहे, अब खुद समझ रहे हैं। अब समझ समझ कर नहीं नहीं, समझ समझ कर ना समझ ना बने।
तो वो तो मीडिया का सर सोर्सेस का खेला है। नहीं नहीं ठीक है, मान लीजिए आप कह रहे हैं कि ईडी का सम्मन मुख्यमंत्री के पहुंचने से पहले मीडिया तक पहुंच जाता है, आप यही कहना चाह रहे हैं, मीडिया ट्रायल हो रहा है जो मुख्यमंत्री ने कहा। तो इस्तीफे की भी जानकारी सरकार के तरफ से या विधानसभा अध्यक्ष के तरफ से नहीं दी गई थी, मीडिया के ही तरफ से बताया गया। तो वो तो सोर्सेज है, हर पक्ष में होता है।
नहीं नहीं, देखिए ये सारे चीज़ जो है, देखिए अभी जो है झारखंड सरकार झारखंड में चौमुखी विकास कर रही है और भारतीय जनता पार्टी देखते हैं कि हमारा ज़मीन खिसकते जा रहा है, अब हमारा ज़मीन में कुछ नहीं रहा। अब इसी तरह अनर्गल इधर उधर का बयान देकर अपने को बचाने के काम कर रहा है। लेकिन मैं आपको विश्वास के साथ कहते हैं कि बहुत जल्दी 2024 के चुनाव होगा तो उनको निश्चित तौर पर परिणाम उनको देखने मिलेगा।
एक आखिरी सवाल मेरा हाइपोथेटिकल सवाल है और मैं चाहता हूं कि आप इसका जवाब दीजिए, भले ही आप जो देना है, किंतु परंतु यद्यपि में है ये सवाल। सरकार दावे के साथ नहीं कर रही है या गठबंधन कि हाँ ठीक है, मुख्यमंत्री को अगर आप जेल भेजना चाहते हैं भेज दीजिए, मेरे पास फिर भी बहुमत रहेगा, सरकार में हम ही रहेंगे।
क्या congress वैसी परिस्थिति उत्पन्न हुई क्या? तो फिर बार्गेन पॉलिसी पे आप लोग आएंगे या आप कहेंगे कि जो मुख्यमंत्री के समय था वैसे में ही हम संतुष्ट हैं?
देखिए, congress बार्गेनिंग पसंद नहीं करते हैं और आज भी आपको हम कहना चाहेंगे कि हमारा गठबंधन, ये गठबंधन दिल का बंधन है और दिल का बंधन में भाव और तोल नहीं होता है। इसलिए हर परिस्थिति में जनता ने हमें पाँच साल के लिए गठबंधन को दिया है आशीर्वाद, इसलिए हम एकजुट होकर चाहे किसी भी परिस्थिति आए, चाहे हमारे विपरीत परिस्थिति आए, फिर भी हम एकजुट होकर आगे काम करेंगे।
शुक्रिया। ये दिल से दिल का मिलाप है, इतना आसानी से टूटने वाला नहीं। कोई भ्रम भी ना पाले कि कोई बार्गेनिंग पॉलिसी पर आएगी congress. लिहाजा जनता ने जब आशीर्वाद दिया है पूरी गठबंधन को पाँच साल के लिए, तो पाँच साल सरकार चलेगी। तो ये जो पूरा सर्कल घूम रहा है गोल गोल, मीडिया खबर छाप रही है, अनुमान लगा रही है, अनुमान तो आप भी लगा सकते हैं। क्या इसको जानबूझकर खबरों को खड़ा किया जा रहा है, अनुमान लगाने की जगह दी जा रही है सरकार और विपक्ष दोनों के तरफ से? आप अनुमान यही लगाइएगा कि सिर्फ आप क्या चाहते हैं, आप तक विकास की योजनाएं पहुंची या नहीं पहुंची, और उसके लिए क्या आप तक पर्याप्त जानकारी है कि किसी भी योजना का कैसे लाभ ले सकते हैं, वो जरूर सोचिएगा।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.